Hello friends, JavaScript सीखने की सीरीज़ में आज हम बात करेंगे Functions के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आपने सीरीज़ के जो प्रीवियस वीडियो उन्हें नहीं देखा है तो मैंने इस पर ये वाली एक प्लेलिस्ट बना दी है। इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस प्लेलिस्ट में आपको प्रीवियस सभी वीडियोस मिल जाएंगे, तो आप एक बार इन सभी वीडियोस को जरूर देखना। तो चलिए अब शुरू करते हैं। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Micro Solution. तो देखिए फ्रेंड्स, फंक्शन क्या होता है? A function is a block of code that is designed to perform a particular task. Function block of code होता है, मतलब आप एक तरह का कोड ही लिखते हैं इसके अंदर, और इसे डिजाइन किया जाता है किसी पर्टिकुलर काम को करने के लिए। मान लो आपको कोई काम करना है और उस काम की आपको बार बार प्रोग्रामिंग में जरूरत पड़ रही है, तो आप बार बार कोड लिखने की जगह उस काम के लिए एक फंक्शन बना लें, यानी ब्लॉक ऑफ कोड लिख लें, और ज़रूरत पड़ने पर आप अपने फंक्शन को कॉल करेंगे तो वो काम अपने आप हो जाएगा। जैसे हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट यानी राइट फंक्शन यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है कि हम कोई भी टेक्स्ट राइट करवा सकते हैं, ठीक है। अलर्ट फंक्शन से क्या होता है कि हम क्या कर सकते हैं, अलर्ट बॉक्स आएगा उसके ऊपर मैसेज या कोई भी टेक्स्ट डिस्प्ले करा सकते हैं। तो ये सभी क्या है, Functions ही हैं। तो फंक्शन किसी पर्टिकुलर काम को करने के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें फंक्शन के टाइप की, तो फंक्शन दो तरह के होते हैं। फर्स्ट होता है बिल्ट इन Functions. अब बिल्ट इन फंक्शन वो फंक्शन जो पहले से बने हुए हैं, जिन्हें आपको बनाने की जरूरत नहीं है। जिसने भी उस Programming Language को बनाया है उसने आपको पहले से कुछ फंक्शन बनाकर दिए हैं जिन्हें आप डायरेक्ट अपने काम को करने के लिए यूज़ में ले सकते हैं। जैसे देखो का लॉग फंक्शन यूज़ करते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, लॉग करा देता है कोई भी टेक्स्ट को कहाँ पर, कंसोल पर। उसी तरह से हम राइट फंक्शन यूज़ करते हैं, ये ब्राउज़र पर डिस्प्ले करा देता है किसको, टेक्स्ट को। ऐसी अलर्ट, एक अलर्ट बॉक्स आता है उसके ऊपर आप टेक्स्ट डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है। एक पी ओ डब्ल्यू फंक्शन है, ये पावर कैलकुलेट करता है। डेट फंक्शन है, ये डेट निकाल देता है, करंट डेट जो भी है। ऐसे बहुत सारे बिल्ट इन फंक्शन होते हैं। इसे आप गूगल करेंगे कि JavaScript में कौन कौन से बिल्ट इन फंक्शन होते हैं, आपको बहुत सारे फंक्शन मिल जाएंगे। और हम भी इस कोर्स के दौरान धीरे धीरे जैसे जैसे हमें जरूरत पड़ती जाएगी हम बहुत सारे बिल्ट इन फंक्शन को यूज़ करेंगे, तब आपको और पता लग जाएगा। तो अभी तो आपको केवल यह समझना है कि बिल्ट इन फंक्शन वो फंक्शन होते हैं जो पहले से बने हुए हैं, जिन्हें हम नहीं बना रहे, जिन्हें हमें डायरेक्ट यूज़ करना है, ओके। लेकिन इस चैप्टर में हम बात करेंगे यूज़र डिफाइंड फंक्शन की। अब नाम से पता लग रहा है यूज़र डिफाइंड फंक्शन, यानी ऐसे फंक्शन जिन्हें यूज़र बनाता है। प्रोग्रामर को अगर प्रोग्रामिंग करते समय किसी काम को बार बार करना पड़ रहा है तो प्रोग्रामर क्या कर लेगा, उस काम के लिए एक फंक्शन बना लेगा। तो ऐसा फंक्शन कहलाएगा यूज़र डिफाइंड फंक्शन, ठीक है। तो अभी हम इस चैप्टर में यूज़र डिफाइंड फंक्शन बनाना ही सीखने वाले हैं। तो अब मैं जो आपको एक एग्जांपल बताऊंगा, इस एग्जांपल के अंदर मैंने सबसे पहले आपको बिल्ट इन फंक्शन यूज़ करके दिखाएं कुछ, ताकि आपको समझ में आ जाए, और उसके बाद मैं आपको यूज़र डिफाइंड फंक्शन बनाकर दिखाऊंगा। तो चलो सीधे हम वी एस कोड में चलते हैं और हमारा फर्स्ट फंक्शन से रिलेटेड एक प्रोग्राम बनाकर देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने वी एस कोड को ओपन कर लिया और यहाँ पर मैं फाइल में जाऊँगा और यहाँ पर एक नई फाइल क्रिएट करूँगा और फाइल का नाम मैंने रख लिया है 15 नंबर की फाइल है ये, जिसका कि नाम है फंक्शंस, और इसे मैंने ओपन कर लिया है। और इसके अंदर मैंने कोड को ऑलरेडी कॉपी करके पेस्ट पहले ही कर लिया था ताकि टाइम बच जाए और मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझा पाऊँ। तो यहाँ पर हम सीधे बॉडी टैग के अंदर आते हैं और उसके अंदर भी हमने स्क्रिप्ट टैग को स्टार्ट करा और यहाँ पर मैंने कमेंट लगा रखा है, तो मैं इसे कमेंट को हटा दूंगा। और यहाँ पर देखो मैंने कुछ फंक्शन यूज़ करें, जैसे कि मैंने एक डेट फंक्शन यूज़ करा है। तो मैंने सबसे पहले एक वेरिएबल बनाया ए, लेट से बनाया, ठीक है। इसके आगे मैंने लिखा इक्वल टू डेट फंक्शन, ये एक फंक्शन है। तो ये फंक्शन क्या करेगा, जो भी करंट डेट होगी उसे स्टोर कर देगा इस वेरिएबल में और वो डेट डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। तो कुल मिलाकर ये एक बिल्ट इन फंक्शन है जिसे हम नहीं बना रहे, JavaScript ने हमें दिया है, हम डायरेक्ट इसका यूज़ कर रहे हैं। ऐसे ही मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल और बनाया बी, इसके सामने मैंने यानी इक्वल लगाकर मैंने ऐसे लिखा मैथ डॉट पाव, पी ओ डब्ल्यू। तो जो पी ओ डब्ल्यू फंक्शन है ये पावर कैलकुलेट करता है। तो यहाँ पर हमने लिखा टू कॉमा थ्री, इसका मतलब टू की पावर थ्री हो गया। अभी टू की पावर थ्री को सॉल्व करके स्टोर कर देगा बी के अंदर। जब मैं बी को प्रिंट करूंगा तो रिजल्ट आ जाएगा टू की पावर थ्री का, ठीक है। तो यहाँ पर इस फंक्शन को यूज़ करने के लिए लिखना होता है मैथ डॉट पी ओ डब्ल्यू। तो उसके बाद आपको ब्रैकेट में जिसकी भी पावर कैलकुलेट करनी है उसे इस तरीके से लिख दो, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने ए को प्रिंट करा, फिर मैंने बी को प्रिंट करा कंसोल के अंदर। तो ए के अंदर तो डेट है करंट और बी के अंदर इसका पावर है, तो यहाँ पर आउटपुट आ जाएगा। तो चलो मैं आपको सेव करके इसका आउटपुट दिखाता हूँ। तो एक बार मैंने इसे सेव कर दिया, राइट क्लिक करता हूँ मैं और यहाँ पर मैं ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करूँगा और राइट क्लिक करके मैं जाऊँगा इंस्पेक्ट में। आप इस बटन पर ध्यान मत देना। और यहाँ पर मैं जाऊँगा कंसोल के अंदर, तो यहाँ पर देखो करंट डेट और टाइम डिस्प्ले हो रहा है, साथ ही यहाँ पर एट आ गया है। ये क्या है, पावर कैलकुलेट हमने कर ली है, ठीक है। तो टू की पावर थ्री कितना होता है, एट होता है ना, इसलिए वहाँ पर रिजल्ट एट आया है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ बिल्ट इन फंक्शन। जैसे जैसे हम इस कोर्स में आगे बढ़ते जाएंगे मैं आपको और भी जो बिल्ट इन फंक्शन है उनका यूज़ करना सिखाता जाऊंगा, ठीक है। इसे मैं क्या करता हूँ, कमेंट बनाता हूँ ताकि मैं आपको आगे यूज़र डिफाइंड फंक्शन क्रिएट करना सिखा पाऊँ। तो इसी वाली फाइल के अंदर मैंने यूज़र डिफाइंड फंक्शन भी बना रखा है। तो यहाँ पर यूज़र डिफाइंड फंक्शन है। अब यूज़र डिफाइंड फंक्शन को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको फंक्शन को क्रिएट करना पड़ता है। यहाँ पर JavaScript में फंक्शन को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको फंक्शन कीवर्ड यानी फंक्शन लिखना पड़ता है। जैसे सी, सी प्लस प्लस में फंक्शन को क्रिएट करने के लिए फंक्शन नहीं लिखना पड़ता, बट JavaScript में फंक्शन को क्रिएट करने के लिए यहाँ पर पहले फंक्शन लिखना पड़ेगा। उसके बाद आप फंक्शन का कोई भी नाम रख सकते हैं। तो demo is a function name, ये आपकी चॉइस है कि आप फंक्शन का नाम क्या रखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पर रख सकते हैं। तो डेमो एक फंक्शन का नाम हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पर ऐसे ब्रैकेट लगाना है, इससे ये फंक्शन का सिंबल होता है, इससे प्रूफ होता है कि डेमो एक फंक्शन है। इसके बाद कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट करा। अब इसके अंदर मैंने डिफरेंट टाइप से प्रिंट किया हुआ है। मैंने आपको शुरुआत में जो आउटपुट प्रिंट करना सिखाया था आई थिंक सेकंड वीडियो में, उसके अंदर मैंने आपको ये सब चीज़ें सिखाई थी। लेकिन यहाँ पर मैंने डेमो फंक्शन के अंदर आपको डिफरेंट टाइप से प्रिंट करके दिखाया है। तो सबसे पहला वाला कमेंट हम हटा लेते हैं यहाँ पर, और इसके अंदर मैंने बोला कंसोल डॉट लॉग करें कि जब इस फंक्शन को कॉल करा जाए यानी फंक्शन चले, क्या चले, कंसोल डॉट लॉग, और ऐसे प्रिंट हो जाए I am function. अभी बहुत ही सिंपल सा काम करा है। इसमें मैंने आपको केवल फंक्शन बनाना सिखाया है। सबसे पहले फंक्शन कीवर्ड, फिर फंक्शन का नाम, फिर फंक्शन की बॉडी स्टार्ट करनी है, उसमें आपको जो भी टास्क करवानी है उस फंक्शन से वो लिखना है। तो यहाँ पर अभी बहुत ही सिंपल रखा है मैंने, कंसोल डॉट लॉग से प्रिंट करवा दिया I am function. Okay, इसे सेव करता हूँ। अब देखो फंक्शन को क्या करना पड़ता है, कॉल करना पड़ता है, यानी फंक्शन को चलाना पड़ता है। ये कैसे चलेगा, इसकी आपको जहाँ रिक्वायरमेंट है वहाँ इसे आप कॉल करो। तो फंक्शन को मैंने कॉल करा एच टी एम एल के थ्रू एक बटन बनाकर। तो एच टी एम एल के थ्रू अगर आपको बटन बनाना नहीं आता तो पहले आपको एच टी एम एल सीखनी चाहिए। मैंने उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को एक बार जरूर देख लेना। उसमें मैंने आपको फॉर्म बनाना सिखाया। तो यहाँ पर हमने फॉर्म टैग स्टार्ट करा, क्योंकि बटन बनाने के लिए सबसे पहले फॉर्म टैग स्टार्ट करना पड़ता है। उसके बाद मैंने लिखा input type equal to button, ऐसा लिखने से बटन बनेगा। उसके बाद बटन की क्या होती है कि इवेंट होती है। आगे चल के मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इवेंट्स के बारे में, बट अभी जरूरत है हमें ये बता रहा हूँ। तो बटन के अंदर ऐसे लिखना होता है ऑन क्लिक इक्वल टू, इसके बाद जो भी आपने फंक्शन का नाम रखा है वो इस इवेंट पर आपने कॉल कर लिया, यानी जब बटन पर क्लिक करा जाए, बटन की क्या होती है क्लिक इवेंट होती है। तो यहाँ पर इवेंट ऑन क्लिक, तो ऐसे लिखना होता है। सबसे पहले input type equal to button, इससे तो बटन आपने बता दिया। इसके बाद ऑन क्लिक इक्वल टू, अब आपने ऊपर जो भी फंक्शन का नाम रखा है ना, जिसे भी आपको कॉल करना हो, बटन पर क्लिक करने से चलाना हो, उस फंक्शन का नाम आप यहाँ पर लिख दो डबल इन्वर्टेड कॉमा में। उसके बाद देखो यहाँ पर लिखा हुआ है value equal to demo function. अब आपको बटन के ऊपर जो भी डिस्प्ले करना है टेक्स्ट, वो आप वैल्यू के अंदर लिखेंगे। तो जो हमारा बटन है उसके ऊपर दिखाई देगा आपको डेमो फंक्शन, ठीक है। तो आप यहाँ जो लिखेंगे वो बटन के ऊपर दिखाई देगा। उसके बाद आपने यहाँ पर, अ, इनपुट टैग को क्लोज कर दिया, क्योंकि ये इनपुट टैग की वजह से बना है, ठीक है। उसके बाद फॉर्म टैग क्लोज हो जाएगा यहाँ पर, और ये आपको करना है स्क्रिप्ट टैग के बाहर। ध्यान रखना, अगर आप स्क्रिप्ट टैग के अंदर लिखोगे तो एरर आएगी, स्क्रिप्ट से बाहर आपको ये काम करना है, ठीक है, बॉडी क्लोज होने से पहले। JavaScript की कोडिंग स्क्रिप्ट टैग में होगी और एच टी एम एल की कोडिंग हमने बाहर करी है। सेव करता हूँ और इसका आउटपुट दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखो आपको बटन दिखाई दे गया वही। अब वो फंक्शन कब चलेगा, जो हमने डेमो फंक्शन बनाया है, यानी वो चले तो I am function ऐसे दिखाई दे जाए, तो फंक्शन कब चलेगा, जब उसे कॉल करा जाएगा। और फंक्शन कब कॉल होगा, जब मैं इस बटन पर क्लिक करूंगा, क्योंकि मैंने उस फंक्शन को बटन की क्लिक इवेंट पर कॉल कर रखा है। तो जैसे ही मैं इस बटन पर क्लिक करूंगा, आप यहाँ कंसोल में आउटपुट देखना, यहाँ पर दिखाई देगा आपको I am function. तो मैंने बटन पर क्लिक करा तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं I am function दिखाई दे गया। तो ये जो मैंने तरीका बताया ये है कंसोल से मैंने प्रिंट करा है। अब आप चाहें तो यहाँ पर देखो एक तरीका और है, वो है अलर्ट, इससे भी प्रिंट करवा सकते हैं, यानी फंक्शन जब चले तो टेक्स्ट अलर्ट में प्रिंट हो जाए, अलर्ट बॉक्स जो आता है उसमें प्रिंट हो जाएगा। सेव करता हूँ, बाकी कॉल तो मैंने बटन की जो क्लिक इवेंट है उससे ही करा है फंक्शन को। तो यहाँ पर देखो अगेन बटन आपको दिखाई दे रहा है, जैसे इस पर क्लिक करूंगा मैं तो यहाँ पर देखो एक अलर्ट बॉक्स आया, इसके अंदर I am function दिखाई दे रहा है। ओके करता हूँ। अब मैं इसे कमेंट बना देता हूँ। अब इसे चला के दिखाता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट फंक्शन, जो राइट फंक्शन है ये एक बिल्ट इन फंक्शन है और ये क्या करेगा, ब्राउज़र पर आपको डिस्प्ले करेगा ये वाला टेक्स्ट जो यहाँ लिखा हुआ है। सेव करते हैं हम और यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको बटन दिखाई दे रहा है। अब मैं इस बटन पर क्लिक करूँगा तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट की वजह से I am function print हो गया। तो यहाँ पर देखो आपने क्या समझा, फंक्शन कैसे बनाते हैं और वो भी कौन से यूजर डिफाइंड फंक्शन। तो वह फंक्शन यूजर डिफाइंड फंक्शन कहलाते हैं जो हम बनाते हैं। तो यहाँ पर फंक्शन बनाने का तरीका, फंक्शन कीवर्ड, फंक्शन का नाम और फंक्शन की बॉडी करली ब्रैकेट, ये जो है स्टार्ट और क्लोज हो रहा है, यहाँ पर स्टार्ट यहाँ पर क्लोज है। इसके बीच में आप जो भी लिखोगे फंक्शन की बॉडी कहलाएगी, ठीक है। और फंक्शन कॉल कब होगा, जब आप उसे कॉल करेंगे। तो यहाँ पर कॉल करने के लिए मैंने एक फॉर्म टैग से एक बटन बना लिया और बटन के अंदर क्लिक इवेंट से मैंने फंक्शन को कॉल कर लिया, यानी बटन पर जब क्लिक हो तो फंक्शन कॉल हो जाए और जो फंक्शन में आपने बॉडी लिखी है वो मतलब चल जाए, मतलब फंक्शन अपना काम कर दे। तो इस तरह से फंक्शन बनाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि फंक्शन बनाते क्यों हैं। एक बार ये भी समझिए, बहुत काम आता है कि फंक्शन बनाते क्यों हैं। तो यहाँ पर फंक्शन बनाते क्यों हैं, इस बात को समझाने के लिए भी मैंने एक प्रोग्राम बना रखा है और इस प्रोग्राम के अंदर देखो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो मैं आपसे एक टास्क करने के लिए बोलूँ विदाउट फंक्शन तो आप कैसे करेंगे। देखो अगर आपने फंक्शन नहीं समझा और उससे पहले मैं आपको एक टास्क करने के लिए बोलता हूँ। देखो टास्क क्या करनी है मैं यहाँ पर आपको लिख कर दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पर वेलकम टू JavaScript, शॉर्ट में लिख रहा हूँ मैं वेलकम टू JavaScript ऐसे लिखना है। उसके बाद एक लाइन प्रिंट होना चाहिए। इसके बाद फिर से आपको कुछ ना कुछ टेक्स्ट लिखना है, भले ही वो वेलकम टू JavaScript ही क्यों ना हो, आपको फिर से कोई टेक्स्ट लिखना है, टेक्स्ट नया हो सकता है। फिर एक लाइन प्रिंट करनी है, फिर कुछ काम करना है, फिर लाइन प्रिंट करनी है। तो इस केस में अगर आपको फंक्शन की नॉलेज नहीं है तो आप कैसे करेंगे, कंसोल डॉट लॉग से, कंसोल डॉट लॉग से आप प्रिंट कर देंगे वेलकम टू JavaScript. फिर आप कंसोल डॉट लॉग से डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, ये भी डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर dash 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 और डबल इन्वर्टेड कॉमा बंद, ऐसे प्रिंट कर देंगे। फिर कंसोल डॉट लॉग से, ये कंसोल डॉट लॉग है, फिर ये वेलकम टू JavaScript प्रिंट कर देंगे। फिर कंसोल डॉट से ये डैश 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 प्रिंट कर देंगे। फिर कंसोल डॉट लॉग से फिर ये डैश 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 प्रिंट कर देंगे। बट ऐसा करना बहुत गलत होगा। क्यों? क्योंकि ये तो मैंने जरा सा बोल दिया। मान लो आपको ऐसा बहुत बड़ा आप कोड लिख रहे हैं और आपको कहीं कहीं बीच बीच में लाइन की जरूरत पड़ती है, लाइन खींचना है आपको, तो आप बार बार क्या कंसोल डॉट लॉग से ऐसी लाइन प्रिंट करेंगे? ये एक अच्छे प्रोग्रामर की पहचान नहीं है। तो मैंने आपको बताया था कि जिस काम की आपको प्रोग्रामिंग में बार बार जरूरत पड़ रही है वही सेम काम आपको बार बार करना पड़ रहा है, तो क्यों ना उस काम को करने के लिए एक फंक्शन बना लिया जाए। अगर आपने एक बार उस काम को करने के लिए फंक्शन बना लिया तो उसके बाद तो फिर आपके लिए काम आसान हो जाएगा। बस आप फंक्शन को कॉल करो जहां आपको जरूरत पड़ रही है, केवल फंक्शन का नाम लिखो, अपने आप वो काम हो जाएगा। अब काम कौन सा, ये लाइन प्रिंट हो जाएगी अगर आपने इस काम को करने के लिए फंक्शन बना लिया तो। कैसे, चलो वही मैं आपको समझाता हूँ। तो इस एग्जाम्पल के अंदर जो कि मेरी 16 नंबर की फाइल है फंक्शन एग्जाम्पल, यहाँ पर मैंने आपको समझाया है वही काम। तो देखो मैंने एक फंक्शन बना लिया, मुझे किस काम की बार बार जरूरत पड़ रही है, उस लाइन को प्रिंट करने की, ठीक है। तो मैंने फंक्शन कीवर्ड लगाया और यहाँ पर लिखा प्रिंट लाइन, प्रिंट लाइन नाम से एक फंक्शन बना लिया। अब ये फंक्शन की बॉडी स्टार्ट करी, यहाँ पर एक वेरिएबल बनाया लेट आई, और इसके अंदर एक लूप चला लिया। वन से स्टार्ट करा फॉर लूप। इससे प्रीवियस वाले वीडियो में मैंने आपको लूप्स के बारे में बताया हुआ है, तो एक बार आप उस वीडियो को जरूर देखना अगर आपको लूप्स की नॉलेज नहीं है, नहीं तो आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने बोला आई की वैल्यू वन है, आई की वैल्यू जब तक फोर्टी से लेस देन हो तब तक लूप चलता रहे, और जब तक लूप चलता रहे document dot write function dash को प्रिंट करता रहे, तो फोर्टी टाइम डैश प्रिंट हो जाएगा। कुल मिलाकर जब प्रिंट लाइन फंक्शन को कॉल किया जाएगा तो forty time dash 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 print हो जाएगा, तो ऐसा लगेगा कि लाइन प्रिंट हो गई है। तो मैंने लाइन को प्रिंट करने के लिए यहाँ पर ये लॉजिक लिख दिया, प्रिंट लाइन नाम का फंक्शन बनाया और इसके अंदर ये लॉजिक लिख दिया। ओके, और यहाँ पर हमने हमारे फंक्शन की बॉडी क्लोज कर दी। अब देखो जो काम मैं आपको करने के लिए बोल रहा था वो ये था कि डॉक्यूमेंट डॉट राइट से आपने वेलकम टू JavaScript ये तो प्रिंट कर दिया। इसके बाद अगर आपको लाइन की जरूरत पड़ रही है, एक बार मैंने यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट राइट से बी आर जो टैग है एच टी एम एल का उसे कॉल करा ताकि नई लाइन से स्टार्ट कर सकूँ मैं। इसके बाद देखो मुझे एक लाइन की जरूरत पड़ रही है, तो मैंने यहाँ पर लाइन को मैनुअली ऐसे डॉक्यूमेंट डॉट राइट से प्रिंट नहीं करा डैश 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 लगाकर, मैंने यहाँ पर फंक्शन को कॉल कर लिया। कौन सा? प्रिंट लाइन फंक्शन जो मैंने यहाँ पर बनाया। तो जैसे ही फंक्शन कॉल होगा, अब फंक्शन को कॉल करने का मैंने आपको इससे प्रीवियस वाले एग्जाम्पल में जो तरीका बताया था, बटन की इवेंट, कौन सी इवेंट, क्लिक इवेंट पर, ठीक है, जैसे क्लिक करें तो फंक्शन कॉल हो जाए। लेकिन यहाँ पर मैंने डायरेक्ट भी कॉल कर रखा है, आप चाहें तो खाली फंक्शन का नाम देकर भी कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रिंट लाइन ये फंक्शन मैंने ऐसे लिखा और सेमीकोलन लगा दिया। तो यहाँ पर जैसे ही प्रिंट लाइन फंक्शन को कॉल किया जाएगा तो ये वाला फंक्शन चलेगा, और ये फंक्शन चलेगा तो फॉर लूप की वजह से यहाँ पर 40 टाइम डैश प्रिंट हो जाएगा, जो कि ऐसा लगेगा कि एक लाइन प्रिंट हो गई। इसके बाद यहाँ पर मैंने फिर से नई लाइन से लेने के लिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट से बी आर टैग को कॉल करा तो नई लाइन से आ जाएगा। ये मेरे को लगाना पड़ रहा है क्योंकि नई लाइन से दिखाना है मुझे आपको। उसके बाद मुझे फिर से वेलकम टू JavaScript प्रिंट करना था तो मैंने ऐसे कैसे प्रिंट कर दिया। उसके बाद मैंने फिर से नई लाइन से स्टार्ट करा। अब यहाँ पर आप समझे कि मेरे को थोड़ा टेक्स्ट लिखना था तो मैंने थोड़ा टेक्स्ट लिख लिया। उसके बाद अगर मुझे फिर से लाइन खींचने की जरूरत पड़ रही है तो मैंने यहाँ पर देखो इस जगह पर फिर से प्रिंट लाइन फंक्शन कॉल कर लिया। तो मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ वो आप ध्यान से समझो कि अगर आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो उसमें आपको कोई काम ऐसा है जिसे बार-बार करना पड़ रहा है, थोड़ी-थोड़ी देर में उस काम को आपको बार-बार करना पड़ रहा है, तो उस काम को करने के लिए एक फंक्शन बना लो। जैसे कि इस प्रोग्राम में मुझे कुछ तो टेक्स्ट लिखना है लेकिन बार-बार मुझे कहीं पर लाइन खींचने की ज़रूरत पड़ रही है। तो अगर मुझे फंक्शन की नॉलेज नहीं होती तो मुझे ये कोड, जो कोड यहाँ लिखा हुआ है, ये बार-बार मुझे हर जगह लिखना होता, यानी एक बार तो यहाँ लिखना होता, दूसरी बार यहाँ लिखना होता और तीसरी बार हो सकता है वहाँ लिखना होता जहाँ मैंने प्रिंट लाइन फंक्शन को कॉल किया होता। तो जहाँ भी मैं प्रिंट लाइन फंक्शन को कॉल करता वहाँ मुझे कोड लिखना पड़ता। बट मैंने क्या करा, इसका फंक्शन बना लिया। तो फंक्शन बनाने से फ़ायदा क्या होता है कि बस जहाँ भी मुझे फंक्शन चलाना है वहाँ पर फंक्शन को कॉल कर लो, वहाँ पर फंक्शन चल जाएगा और इसका काम हो जाएगा, यानी लाइन प्रिंट हो जाएगी। बात समझ में आई आपको? चलो सेव करते हैं और हम आउटपुट देखते हैं। राइट क्लिक करता हूँ मैं, यहाँ पर जाता हूँ ओपन विद लाइव सर्वर और यहाँ पर देखो आप लाइन प्रिंट हो गई। अब मुझे मान लो यहाँ पर एक बार फिर से लाइन प्रिंट करनी है तो मुझे कुछ नहीं करना, direct print line function call कर लेना है। तो मैं यहाँ आया, यहाँ पर मैं जो बी आर टैग है इसे एक बार कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ इसके नीचे, ताकि नई लाइन से आ जाए। और मुझे अगर फिर से लाइन प्रिंट करनी है तो बस मैं प्रिंट लाइन जो फंक्शन है ना इसे कॉल कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखूंगा प्रिंट लाइन और यहाँ पर देखो अपना प्रिंट लाइन कॉल हो गया और यहाँ पे सेमीकोलन लगा दिया मैंने, सेव कर दिया। देखो लाइन फिर से चल जाएगी, देखो फिर से एक लाइन आ गई। इट मीन्स ये प्रूफ हो गया कि फंक्शन एक बार बना लो आप तो बार बार आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो हम समझ क्या रहते हैं कि फंक्शन क्यों बनाए जाते हैं, तो फंक्शन इसलिए बनाए जाते हैं टाइम को बचाने के लिए। जिस काम को हमें बार बार करना पड़ रहा है उस काम को करने के लिए हम फंक्शन बना लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो फंक्शन अभी हमने बनाया है ये यहाँ पर इसके ब्रैकेट के अंदर अभी तक हमने कोई भी पैरामीटर नहीं लिया, मतलब ये ऐसा फंक्शन है जो कोई भी वैल्यू रिसीव नहीं करेगा। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा फंक्शन बनाना जिसके अंदर आप कोई भी आर्ग्यूमेंट पास कर सकें, कोई भी वैल्यू पास कर सकें और उस वैल्यू के आधार पर फंक्शन काम करे, तो फिर आपको यहाँ पर पैरामीटर वाला फंक्शन बनाना पड़ेगा, यानी यहाँ पर पैरामीटर लेने पड़ेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर मैंने फाइल ऑलरेडी बना रखी है और इसके अंदर मैंने आपको पैरामीटर वाला फंक्शन समझा रखा है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को ओपन कर लिया और यहाँ पर मैं सीधे स्क्रिप्ट टैग में आ जाऊँगा और स्क्रिप्ट टैग के अंदर मैंने एक फंक्शन बनाया सम नाम का। लेकिन इस बार देखो मैं ब्रैकेट को खाली नहीं छोड़ सकता था क्योंकि सम को करने के लिए कम से कम दो आर्ग्यूमेंट, दो वैल्यू की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने ए और बी इसके अंदर लिख दिया, ठीक है। ऐसा लिखने से होगा ये कि मैं इस सम के अंदर वैल्यू को पास कर सकता हूँ। चाहूँ तो मैं यहाँ पर लेट लगा सकता हूँ। वेरिएबल बनाने के जो तरीके होते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखे हैं, आप उस वीडियो को जरूर देख लेना। चाहूँ तो मैं वर लगा सकता हूँ, चाहूँ मैं अगर कुछ भी नहीं लगाता हूँ तब भी वेरिएबल बनाए, ठीक है। लेट लगाऊं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वर लगाऊं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इन सभी में अंतर होता है और उसे मैंने आपको वेरिएबल वाले वीडियो में समझाया हुआ है। वीडियो आप जरूर देख लेना अगर आपने नहीं देखा है तो। तो यहाँ पर ये वेरिएबल है ए और बी, यानी जब इस फंक्शन को कॉल करा जाएगा उस समय इस फंक्शन के अंदर दो वैल्यू पास करना पड़ेगी। तो जो फर्स्ट वैल्यू मैं पास करूंगा वो ए में जाएगी और जो सेकंड वैल्यू पास करूंगा वो बी में जाएगी, और जो वैल्यू ए और बी में जाएगी वो एडिशन होकर कंसोल पर डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। कंसोल डॉट लॉग उसे डिस्प्ले कर देगा एडिशन को, जो भी ए और बी में हम वैल्यू पास करेंगे। तो ये जो फंक्शन है ये पैरामीटर वाला फंक्शन है। ऐसे फंक्शन को कॉल करते समय आपको वैल्यू पास करनी पड़ती है। तो यहाँ पर देखो मैंने फॉर्म टैग स्टार्ट करा और यहाँ पर मैंने इनपुट की हेल्प से एक बटन बना लिया, ठीक है। ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया था कैसे बनाते हैं। उसके बाद इसकी ऑन क्लिक इवेंट पर मैंने सम फंक्शन को कॉल करा, लेकिन ब्रैकेट खाली नहीं है जैसा कि पहले था। तो यहाँ पर लिखा हुआ है टू कॉमा फाइव, इसका मतलब ये है कि ये जो टू है जब फंक्शन चले उस समय ए में पास कर दिया जाए और ये फाइव बी में पास कर दिया जाए, यानी फंक्शन को कॉल करते समय। अब फंक्शन कब कॉल होगा? जब मैं बटन पर क्लिक करूंगा, क्योंकि हमने ऑन क्लिक इवेंट पर इस फंक्शन को कॉल करा है। जैसे हम बटन पर क्लिक करेंगे सम फंक्शन चलेगा और ए में टू पास हो जाएगा, बी में फाइव पास हो जाएगा, और उसके बाद ए और बी ऐड होकर कंसोल में शो हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वैल्यू इक्वल टू क्लिक लिखा हुआ है, इसका मतलब बटन पर आपको क्लिक लिखा हुआ दिखाई देगा। तो चलो सेव करते हैं और आउटपुट देखते हैं। तो यहाँ पर मैं ओपन करता हूँ इसे ओपन विद लाइव सर्वर पर। तो यहाँ पर देखो आपको एक बटन दिखाई दे रहा है जिसका कि नाम है क्लिक, लेकिन आउटपुट कहाँ आएगा? कंसोल पर, इसलिए मुझे राइट क्लिक कर कर इंस्पेक्ट में जाना होगा, यहाँ पर कंसोल पर क्लिक करना होगा।
देखो कंसोल खाली है, लेकिन मैं जैसे इस क्लिक बटन पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखो सेवन आ गया है, सेवन आ गया। इसका मतलब बटन पर क्लिक करा तो फंक्शन कॉल हुआ, फंक्शन कॉल हुआ तो ए और बी में वो वैल्यू पास हो गई, और ए और बी में जो वैल्यू पास हुई है उन वैल्यू का एडिशन होकर यहाँ कंसोल में शो हो गया। यही तो हमने फंक्शन की बॉडी में लिखा था, यही लिखा हुआ है देखो फंक्शन की बॉडी में ए और बी में जो पास है वो ऐड होकर शो हो जाए। तो इस तरह से आप फंक्शन आर्ग्यूमेंट वाला बना सकते हैं, यानी पैरामीटर आप यहाँ पर ले सकते हैं और फंक्शन में आप कोई भी वैल्यू पास कर सकते हैं जिससे फंक्शन उन्हीं वैल्यूज़ पर काम कर पाए। ठीक है, आप कुछ बेसिक प्रोग्राम बनाकर देखना ताकि आपको फंक्शन वाला चैप्टर अच्छे से क्लियर हो जाए। काफ़ी सारे बेसिक प्रोग्राम आप बना सकते हैं अगर आपको किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की नॉलेज है तो। जैसे अगर आपने सी, सी प्लस प्लस, जावा जैसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी हुई है तो आपको काफ़ी सारे बेसिक प्रोग्राम आते होंगे। आपने जो उन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बेसिक प्रोग्राम बनाए थे उन्हें एक बार आप JavaScript के अंदर ट्राई करके देखना। और अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती है सी, सी प्लस प्लस, जावा जैसी, तो मैंने उन पर भी डिटेल वीडियो बनाए हुए हैं, लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चैनल विजिट कर कर भी उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में केवल इतना ही। आई होप आपको फंक्शन वाला चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये JavaScript सीरीज पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस पूरी प्लेलिस्ट को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो पाए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.